हाय गाइस, मेरा नाम है संदीप और आप देख रहे हो Chroma Tech यूट्यूब चैनल। और यहाँ पे हम बात करेंगे Dot os के ऑफिशियल एंड्रॉयड 11 अपडेट के बारे में, जो कि Redmi Note 7 Pro के लिए भी यहाँ पे रिलीज़ हो चुका है। चलो वीडियो को शुरू करते हैं, बट उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर से कर देना, वीडियो को भी लाइक ज़रूर से कर देना और बेल आइकन बजाना भी मत भूलना। सबसे पहले चलते हैं इसके अबाउट फ़ोन के ऊपर। यहाँ पे आपको मिलता है MIUI 12.5 type UI about phone की, Dot O S version 5.0.1 आपको मिलता है। ये वाला बिल्ड जी एप्स वाला है और एंड्रॉयड 11 यहाँ पे आपको मिलता है। सो, यहाँ पे आपको ड्रॉइड ऑन टाइम मिलता है। उसके बाद वायलेट कोड नेम आप चेक कर सकते हो। उसके साथ आपको यहाँ पे अप्रैल का सिक्योरिटी पैच लेवल और जो कर्नल यहाँ पे यूज़ किया गया है वो है Dot os प्लस। इस कर्नल के साथ परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है, कोई आपको यहाँ पे इशू नहीं आने वाला। वो चीज़ आपको मैं आगे बताऊंगा, बट उससे पहले आप सिस्टम के अंदर चलते हैं। यहाँ पे आपको सिस्टम अपडेट्स मिल जाता है, क्योंकि ये वाला अपडेट आपको जो है ऑफिशियल मिलता है। वायलेट पार्ट्स के अंदर आपको सभी चीज़ें मिल जाते हैं। Mi sound enhancer, F P S meter आप इनेबल कर सकते हो। सो यहाँ पे कोई आपको इशू नहीं आने वाला। उसके बाद सिस्टम नेविगेशन के अंदर आपको यहाँ पे ये चीज़ मिल जाती है, बट आप इस पिल का साइज़ है इसको इंक्रीज़ कर सकते हो कस्टमाइजेशन वाले सेक्शन के अंदर। और सिक्योरिटी की बात करेंगे तो फिंगरप्रिंट मिल जाता है। फिंगरप्रिंट स्कैनर की स्पीड कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, काफ़ी फास्ट है, कोई भी आपको लैग वगैरह यहाँ पे नहीं आने वाला। और फेस अनलॉक भी आई थिंक आपको यहाँ पे नहीं देखने को मिलता, तो देख सकते हो सिर्फ फिंगरप्रिंट का एक ऑप्शन मिलता है। अब सबसे बढ़िया बात इस रोम की जो है वो आपको मैं आगे दिखाता हूँ। इसकी कस्टमाइजेशन, कस्टमाइजेशन नहीं, बेसिकली इसको जैसे रीडिज़ाइन किया है ना, वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। तो आप यहाँ पे देखोगे तो आपको कुछ इस टाइप से यूआई यहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके साथ कस्टमाइजेशन वाला सेक्शन आपको कुछ इस टाइप से मिलता है। आपने वीडियोस में पहले ही देख लिया होगा यूट्यूब के ऊपर भी कैसे आपको यहाँ पे कस्टमाइजेशन देखने को मिलेगी। सो इनको आप चेकआउट कर सकते हो, इसके ऊपर ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। कुछ इस टाइप से आपको लेआउट वगैरह यहाँ पे देखने को मिलता है। सो यहाँ पे आपको ऑलमोस्ट सभी चीज़ें मिल जाती है जो आपको एक कस्टम रोम के ऊपर चाहिए। चलो अब बात करेंगे इस रोम के स्मूथनेस की। यहाँ पे जो लॉन्चर आपको मिलता है वो है Pixel लॉन्चर एंड्रॉयड 11 से अपडेटेड। अगर आप यहाँ पे जो है देखोगे इसके app opening and closing speed तो काफ़ी अच्छी है और जो एनिमेशन है वो काफ़ी स्मूथ है। कुछ रैम मैनेजमेंट भी यहाँ पे चेक करेंगे, बट यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस टाइप से आपको app opening and closing speed मिलती है। कैमरा जी कैम को ओपन करते हुए इसने थोड़ा सा लैग यहाँ पे दिखाया है, सो ये चीज़ आप नोटिस कर सकते हो। समटाइम्स आपको ये वाला लैग फील करना पड़ेगा, मे भी हो सकता है आपको ना भी करना पड़े, बट यहाँ पे आप देख सकते हो क्लियरली इतने ऐप्स मैंने ओपन कर लिए और app opening and closing speed आपने चेकआउट कर ली। अब थोड़ा रैम मैनेजमेंट के ऊपर चलते हैं, तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो इस टाइप से आपको यहाँ पे रैम मैनेजमेंट देखने को मिलेगा।
और ये जेस्चर है वो भी समटाइम्स यहाँ पे स्टक हो जाता है, ये आप देख सकते हो। सो ये स्वाइप अप नहीं होता, तो देख सकते हो यहाँ पे इस टाइप से कुछ आपको इशू वगैरह आ सकता है। प्ले स्टोर हमारा रीस्टार्ट हो चुका है, उसके साथ मैसेजिंग आपका यहाँ पे वर्किंग है और ये वाला भी ऑलमोस्ट आपका वर्क करता है। सो देख सकते हो आपको यहाँ पे कुछ इस टाइप से रैम मैनेजमेंट देखने को मिलता है। अच्छा है, वैसे आपको कोई इशू नहीं आने वाला। इतने ऐप्स आप I think जो है साइमल्टेनियसली यूज़ नहीं करोगे। सो डेफिनेटली काफ़ी अच्छी आपको यहाँ पे ऑप्टिमाइजेशन मिल जाती है। रोम काफ़ी स्मूथ है, उसके साथ आपको स्क्रीनशॉट और सिलेक्ट का ऑप्शन मिल जाता है। इसके बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। सिलेक्ट का ऑप्शन आपके लिए यहाँ पे चेक कर लेते हैं वर्किंग है या नहीं, तो टेक्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर आते हैं और यहाँ पे चेक करते हैं कि ये आपका वर्किंग है या नहीं, तो ये आप देख सकते हो। उसके साथ स्क्रीनशॉट वर्किंग है, यहाँ से एडिट और शेयर आप डायरेक्टली कर सकते हो और क्लियर ऑल का बटन मिलता है। लेफ्ट साइड के अंदर गूगल कार्ड्स का ऑप्शन है, three finger screenshot I think आपका वर्किंग है। सो यहाँ पे आपका वर्क नहीं करता थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट में भी आपको यहाँ पे इनेबल करना पड़ेगा सेटिंग के ऊपर से, बट जो है बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे आपको कोई भी थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट ऑप्शन नहीं मिलता। टैप टू वेक की बात कर लेते हैं। टैप टू वेक आपका यहाँ पे वर्क करता है या फिर नहीं, तो देख सकते हो टैप टू वेक वर्किंग है। टैप टू स्लीप भी आपका काफ़ी अच्छे से यहाँ पे वर्क करता है। सो यहाँ पे भी आपको कोई इशू नहीं आने वाला। डिस्प्ले के अंदर आपको सभी चीज़ें मिल जाती हैं। थीमिंग के रिलेटेड आपको accent colour, headline, body font के अंदर आपको ये फॉन्ट्स मिल जाते हैं। आइकन शेप आप चेंज कर सकते हो। Dark theme, styles and wallpaper का लुक आपको सेम एज इट इज़ यहाँ पे कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा। सो, यहाँ पे आपको कस्टमाइजेशंस यहाँ पे भी काफ़ी सारी मिल जाएंगी, तो आप यहाँ से भी इसको कस्टमाइज कर सकते हो, कोई आपको इशू इस रोम के ऊपर नहीं आने वाला। पॉइंट की बात करेंगे वो है हमारे पास बैटरी बैकअप। तो इस रोम का बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा है, जितना मैंने इसको यूज़ किया है यहाँ पे जो बैटरी बैकअप है वो काफ़ी अच्छा है, कोई ऐसे मेजर बैटरी का इशू आपको नहीं आएगा। काफ़ी अच्छी आपको यहाँ पे ऑप्टिमाइजेशन मिल जाती है बैटरी के रिलेटेड भी। सो जो इसका स्टॉक आने है उसकी बात कर रहा हूँ मैं, इसके ऊपर आपको अच्छा खासा स्क्रीन ऑन टाइम मिल जाएगा। इजीली आपको सेवन टू एट आवर के बीच में स्क्रीन ऑन टाइम मिल जाएगा अगर आप इसको एक नॉर्मली यूज़ करना चाहते हो। Pixel U I plus sorry Pixel experience plus MIUI twelve point five का बेस्ट कॉम्बिनेशन आपको इस रोम के अंदर मिल जाता है। डिवाइस की अगर बात करें तो डिवाइस आपका यहाँ पे आपको सर्टिफाइड देखने को मिलता है। सो विदाउट रूट आप बैंकिंग ऐप्स यूज़ कर सकते हो। और मैजिस्क की बात करें तो मैजिस्क का आपको मैं सेफ्टी नेट एक बार से चेक करवा देता हूँ। सो सेफ्टी नेट के अंदर चलते हैं, यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ। तो एपीआई एरर आपको स्टिल देखने को मिलेगा, बट अगर आपका टेस्ट सेशन फेल भी हुआ तो आप इसको पास कर सकते हो इजीली। सो दोनों ही कंडीशन के अंदर आपके बैंकिंग ऐप्स वर्किंग है। उसके साथ डीआरएम इन्फो के अंदर आपको वाइड वाइन एल वन देखने को मिल जाएगा। स्टॉक कैमरा आपको गूगल कैमरा जो है कैमरा गो एडिशन मिलता है, तो अगर आप इसको यूज़ करना चाहते हो तो कर सकते हो, अदरवाइज़ आप जो है गूगल कैमरा जो है यूज़ कर सकते हो। ये वाला वर्जन 8.1 है तो इसको आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। फोर के थर्टी एफ पी एस तक का आप वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। स्लो मोशन आपका यहाँ पे वन बाई फोर एक्स के ऊपर वर्किंग रहने वाला है। सो अब बात करेंगे इस रोम के ऊपर परफॉर्मेंस की। सो सबसे पहले आपको लेटेस्ट एन टू टू बेंचमार्क के ऊपर यहाँ पे मैं स्कोर चेक करवा देता हूँ कितना स्कोर मिलेगा। मुझे स्कोर काफ़ी अच्छा लगा, टू फिफ्टी के आसपास, I mean two lakh fifty six thousand के आसपास स्कोर मिलता है। जीपीयू स्कोर 41,000 के आसपास है, जिसके ऊपर आप अच्छी खासी गेमिंग कर सकते हो। गेमिंग का गेमिंग के बारे में आगे बात करेंगे, बट स्कोर आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। परफॉर्मेंस अच्छी है। आपको मैं थोड़ा सा यहाँ पे सीपीयू थ्रोटलिंग ग्राफ भी चेक करवा देता हूँ। सो मैंने इसको थोड़ा चेक किया था, काफ़ी अच्छा ग्राफ आपको देखने को मिलेगा विदाउट एनी मॉडिफिकेशन। कुछ भी मैंने यहाँ पे इंस्टॉल नहीं किया और आप यहाँ पे परफॉर्मेंस देख सकते हो। ये टाइम टू टाइम वैसे तो फाइव मिनट टाइम लेता है एटलीस्ट इसको रन करने में, उसके बाद ही आपको पता चलेगा, क्योंकि हीटिंग के साथ जब जो आपकी परफॉर्मेंस है वो थोड़ी डाउन होने लग जाती है। तो ये चीज़ आपको नोटिस करनी पड़ेगी। बट आपका डिवाइस इतना हीट नहीं होने वाला, कोई यहाँ पे आपको हीटिंग इशू नहीं आएगा अनलेस आप यहाँ पे कोई हार्डकोर गेमर नहीं हो। तो ये चीज़ आप अपने अकॉर्डिंगली देख सकते हो। परफॉर्मेंस मुझे काफ़ी अच्छी लगी है इस रोम की, डेफिनेटली आप इसको एज ए डेली ड्राइवर भी यूज़ कर सकते हो। सो, अब बात करेंगे यहाँ पे गेमिंग परफॉर्मेंस की। सीधा चलते हैं बूट कैंप के अंदर और आपको मैं दिखाता हूँ यहाँ पे कितना एफपीएस ड्रॉप आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। ऊपर आप एफपीएस देख सकते हो 40 के आसपास, 45 के आसपास लैंड करते टाइम आपको देखने को मिलेगा। गेम प्ले के टाइम आप देख सकते हो 28 के आसपास भी जाता है। लैग करेगा डिवाइस आपका, क्योंकि एंड्रॉयड 11 जो है बेसिकली गेमिंग के लिए नहीं बना अभी तक, जो है इतना स्टेबल नहीं हुआ। एंड्रॉयड 10 हार्डकोर गेमिंग के लिए काफ़ी अच्छा है, 23 के आसपास आ जाता है। सो नो डाउट आपको गेमिंग काफ़ी अच्छी मिलेगी, बट यहाँ पे अगर आप जो है रश नहीं करते या फिर हार्डकोर गेमर हो तो आपको यहाँ पे जो है थोड़ा इशू आ सकता है। सो गेम प्ले आपको देखने को कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा, आप देख सकते हो यहाँ पे। सो गेमिंग आपको कुछ इस तरीके की यहाँ पे देखने को मिलेगी एंड यहाँ पे कोई भी आपको हीटिंग इशू नहीं आने वाला, काफ़ी अच्छे से आप यहाँ पे गेमिंग कर सकते हो। यहाँ पे हेडफोन नहीं लगा था तो यहाँ पे ये जो है मर चुका है। अब बात करेंगे यहाँ पे इसके ग्राफिक सेटिंग की, तो आपको जो है स्मूथ प्लस अल्ट्रा बैलेंस के साथ अल्ट्रा और एचडी के साथ हाई का ही ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो वो चीज़ आप अपने अकॉर्डिंगली यहाँ पे देख सकते हो। उसके साथ यहाँ पे मैंने एक्सट्रीम तक इनेबल कर रखा है, that means 60 FPS के ऊपर, और फ्रेम ड्रॉप आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो, कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। सो ये सेटिंग्स मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, H D R plus extreme तक इनेबल्ड है मेरा। सो कोई आपको यहाँ पे इशू नहीं आने वाला, आप कोई भी सेटिंग के ऊपर खेल लो तो ये इस टाइप से आपको गेमिंग देखने को मिलेगी। बट ये वाली रोम आपको कोई यहाँ पे जो है हार्डकोर गेमिंग के लिए नहीं मिलती। अच्छी खासी बैटरी या फिर परफॉर्मेंस अगर आपको चाहिए तो इसको आप यहाँ पे डेफिनेटली यूज़ कर सकते हो, आपको वहाँ पे कोई दिक्कत नहीं आएगी। इस वीडियो के लिए बस इतना ही। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसको लाइक कर देना, चैनल पे न्यू आए हो तो सब्सक्राइब करना, और मैं मिलता हूँ आपसे एक अगली न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।